शाम के लिए एक बहुत ही क्रिस्पी स्नाक्स आप सभी के लिए खाना और स्वात आज लेकर आया है स्वागत है आप सभी का खानों और स्वात के चैनल में तो आज मैं आप सभी को सिखाऊंगी एक बहुत ही इजी सी रेसिपी जो बनेगी भी बस 5 मिनट में और आप इसे एंजॉय कर सकते हैं शाम के नाश्टे में या प्रिक्फास्ट में तो आप लोग बने रहें वीडियो में और मैं शुरू करती हूँ अगर आपको पसंद आएगा तो लाइक कीजेगा तो सबसे पहले हमें तो इस रेश्पी में बहुत ही कम सामान के इस्तमाल होगी जैसे देखी सकते हैं अंडा, आलू, परवल और गाजर है तो आप लोग भी सोची रहे होंगे कि इन सारे सबसियों से ऐसा क्या चटपटा स्नाक्स परेगा तो देखिए, सबसे पहले मैं अपने गाजरों को चील लूगी और अगर आपको जानना है कि कौन सा स्नाक्स परेगा तो आपको पूरी वीडियो तो देखनी पड़ेगी तो सब को मैंने अच्छी से चील लिया है अब जो हमारे पास ये कदुकस करने वाला मशीन होता है सब के घर में इससे हम अच्छी से ग्रेट कर लेंगे मैंने पहले गाजर को ग्रेट कर लिया है अब आलू को भी ग्रेट कर लेंगे देखिए उसके बाद ऐसे हमें गार के बिल्कुल सुखा सुखा आलू को निकाल लेना है अब इसके साथ ही हम परवल को भी ग्रेट कर लेंगे देखिए इस तरीके से अगर आपको और ज़्यादा सबसी चाहिए तो आप सबसीया डाल सकते हैं लेकिन याद रखिएगा ग्रेट करके ही दीजीगा इसके बाद मैं यहाँ पर एड़ कर रही हूँ मिर्ची अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो आप मिर्ची को स्किप कर सकते हैं इसके बाद ही मैं इसमें थोड़ी से चॉप्ट ओनियंस टाल रही हूँ पर उधर मैंने मैदा सान कर रख लिया था तीस मिनिट पहले ही आप इसे मैदा या गेहू के आटा में भी बना सकते हैं तो देखिए मैं मैदा के लिए बड़ी बड़ी यह लोई बना ली थी और उसको मैं अच्छे से पतले में बेल लूँगी आप देखिए इस तरीके से आप थोड़ी से आटा लगाके बेल लीजेगा और ज्यादा पतला मत कीजेगा वरना इसकी जो स्टफिंग हम लोग भड़ने जाएंगे वो निकल सकती है इसलिए बिल्कुल में ही रखेगा ज्यादा मोटा भी नहीं और ज्यादा पतला भी नहीं तो ये बेल जाएगा और मैं आप सभी को दिखाती हूँ कि मैं स्टफिंग में क्या-क्या डालूँगी गाजर, ओनियन, परवल ये ग्रेटेड हुए सब आलू और थोड़ी सी मिर्च अब इनको मैं एक मिक्सचर में बना लूँगी तो देखिए इसे मैं एक बोल में ले रही हूँ इसको डालने के बाद हम थोड़ा सा इसमें ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे मतलब काली मिर्च की पाउडर साथ ही मैं यहाँ पे नमक डाल रही हूँ अब हमने जो अंडा लिया था अब आप सोच रहे होंगे कि अंडा का कहाँ इस्तमाल करना है तो देखिए यहाँ पे इस्तमाल करना है अंडा को आप फोर फोर के डाल दीजिगा मेरे सबजी के अनुसार मैंने अंडा तीन ही लिया है अगर आप इसमें और भी जादा सबजी अडाल रहे हैं तो अंडा को थोड़ा सा जादा ले लीजिगा तब तक आप लोग बताएए कि वीडियो कहां से देख रहे हैं आप लोग और आप लोग को ये सब वीडियो देखना पसंद है या नहीं कॉमेंट सरूर कीजेगा तो देखिए मैं यहाँ पे मिक्स कर ले रही हूँ अच्छे से ताकि हमारा जो स्टफिंग है वो तयार हो जाए बिल्खुल ही इजी तरीका है ये एक चैटपटी स्नैक्स बिल्खुल पाँच मिनिट में बनाने के लिए तो ये तयार है अब हम इसे स्टफ करेंगे तो मैंने यहाँ पे जो रोटी थी वो ले ली इससे पहले हमने इस चलनी में अच्छे से तेल लगा कर रख देना है तो स्टफिंग मैं कर ले रही हूँ देखे जो हमने स्टफिंग को तयार किया था उसको मैं रोटी के उपर बस सिंप्ली तरीके से डालूँगी जादा मत डालिएगा वरना गिरने का संभावना हो जाता है या फिर ये लीक करने का जंभावना होता है तो इसे आप इस तरीके से मोर लीजेगा और फौर्क या फिर किसी भी एक चीज से ऐसे हमें छेद बनाना है आप फौर्क का भी इस्तमाल कर सकते हैं उसके बाद हमें इसे लॉक कर देना है अब हमने जो छलनी पे तेल लगाया था उसे हम गरम कराई पानी डाल कर गिया था उसके उपर डाल रहे हैं और उसके उपर ही हमने जो रेडी किया है हमारी वेजिटेबल वाली मुगलाई उसे डाल देंगे बस अब हम इसे अच्छी से बॉयल करते रहे हैं इसको आप डिरेक्ट मत फ्राई कीजीगा इसको बॉयल करके ही फ्राई करते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत सारी सबस्या है जो बॉयल भी हो जाएगी फिर खाने में आपको अच्छी लगेगी बस उसके बाद इसे आप गरम गरम डी फ्राई कीजीए और आपकी शाम की नाश्ता की अब से टेंशन दूर हो गई क्योंकि खाना और सुआद आपको सिखा दिया ये बहुत ही क्रिस्पी जो बच्चे क भी पसंद आएगी ऐसी नाश्ता और इसे तो आप कभी टिफिन में भी दे सकते हैं किसी को भी तो आप लोग बताएप लोग को वीडियो कैसी लगी और वीडियो कर पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और आप लोगों को कैसे कैसे वीडियो सेखनी हैं ये भी बताईएगा अगर आप लोग फेस्बुक इंस्टाग्राम से फॉलो कर रहे हैं तो यूट्यूब पे सब्सक्राइब करना ना भूले और थोड़ी सी लाइक और थोड़ी सी शेयर जरूर कीजेगा धन्यवाद